ताथियों आप कॉरोना वैस्विक महमारी उस पर पुरी दुनिया की सिती को समाचारों के माध्यम से सुन भी रहे हैं और देख भी रहे आप यह भी देख रहे हैं कि दुनिया के समर्थ से समर्थ देशों को भी कैसे इस महमारी ने बिल्कुल बेबस कर दिया ऐसा नहीं है कि यह देश प्रयास नहीं कर रहे हैं या उनके पास संसाधनों की कमी हो लेकिन कोरोना वायरस इतनी तेजी से फैल रहा है कि तमाम तैयारियां और प्रयासों के बावजूद इन देशों में चनवती बढ़ती ही जा रही है इन सभी तेशों के दो महिनों के अध्यान से जो निश्कर से निकल रहा है और एक्सपर्स भी यही कह रहे हैं इस वैश्विक महामारी कोरोना से प्रभावी मुकाबले के लिए एक मात्र विकल्प है सोश्यल डिस्टंसिंग तो सोश्यल डिस्टंसिंग यानी एक दूसरे से दूर रहना अपने घरों में ही बंद रहना को रोना से बचने का इसके अलावा कोई तरीका नहीं है कोई रास्ता नहीं है कोरोना को प्हैलने से रोकना है तो उसके संक्रमन की जो साइकिल है उस साइकिल को तोड़ना ही होगा कुछ लोग इस गलत थाहमी में है कि सोश्यल डिस्टंसिंग केवल मरीज के लिए बिमार लोगों के लिए आवश्यक है कि यह सोचना सही नहीं है कि सोश्यल डिस्टंसिंग हर नागरिक के लिए हर परिवार के लिए हैं परिवार के हर सदस्य के लिए हैं प्रदान मंत्री के लिए भी है कुछ लोगों की लापरवाही कुछ लोगों की गलत सोच आपको आपके बच्चों को आपके माता-पिता को आपके परिवार को आपके दोस्तों को और बड़ी मुष्टिल में जोग देंगे अगर ऐसी लापरवाही जारी रही तो भारत को इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी इसका अंदाजा लगाना भी मुष्टिल झापके बड़ी मुष्टिल झापके बड़ी मुष्टिल